नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में, जहां हम आज की क्लास में IGNOU BHIC 133 के चैप्टर नंबर 4 को पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम होगा विजयनगर साम्राज्य और दक्कन राज्य। चैप्टर को पढ़ने के बाद आपको यह पता चलेगा कि विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना है वो किन परिस्थितियों में हुई, विजयनगर के साम्राज्य की स्थापना में हरिहर और बुक्का का क्या योगदान था, विजयनगर की सीमाओं को आगे बढ़ाने में राजा कृष्णदेव राय का क्या योगदान था, विजयनगर साम्राज्य के पुर्तगालियों के साथ कैसे संबंध थे और दक्षिण भारत के इतिहास में उनका क्या योगदान था, विजयनगर साम्राज्य की धर्म और राजनीति कैसी थी और प्रशासन कैसे चलाया जाता था, सैनिक व्यवस्था कैसी थी, ग्रामीण प्रशासन कैसा था, ये सब चीज़ें आप इस चैप्टर में पढ़ने जा रहे हो। विजयनगर साम्राज्य के साथ साथ आप दक्षिण भारत में एक और शक्ति के बारे में पढ़ोगे जिसे हम बहमनी साम्राज्य के नाम से जानते हैं। तो साउथ इंडिया में विजयनगर साम्राज्य और बहमनी साम्राज्य के बीच में युद्ध का क्या कारण था, ये तमाम चीज़ें चैप्टर पढ़ाने वाला है आपको। इंटरेस्टिंग चैप्टर है। दूसरी बात यह है कि सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर में से एक है जिसमें से पेपर में क्वेश्चन आता ही है। चैप्टर में सबसे पहले एक प्रस्तावना दी गई है। प्रस्तावना हमें यही बताती है कुल मिलाकर कि इस चैप्टर में हम आगे क्या पढ़ेंगे और पहले के चैप्टर में हमने क्या पढ़ा है। फिर भी एक पैराग्राफ है इस चैप्टर का जो बहुत इंपॉर्टेंट है प्रस्तावना का, जो इस चैप्टर की थीम बता रहा है हमें। तो ये बताता है कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने करी है, हरिहर और बुक्का ने। तो आपसे कोई पूछे विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने करी है, तो आप बताएंगे विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का ने करी है। हरिहर और बुक्का की बात करें तो डायरेक्ट इन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना नहीं करी। शुरुआत में ये काकतियों के अधीन सेवारत थे, यानी कि वारंगल नाम का एक क्षेत्र है जहाँ पर काकतीय वंश शासन करता था और ये उसकी सेना में कार्य करते थे। कौन? हरिहर और बुक्का। लेकिन आगे चलकर वारंगल हार गया तो हरिहर और बुक्का भागकर कामपिल्ली चले गए। अब जब ये हरिहर बुक्का भागकर कामपिल्ली चले गए तो फिर दिल्ली सल्तनत ने क्या करा, कामपिल्ली पर भी आक्रमण करा और कामपिल्ली को भी अपने कब्जे में कर लिया। इसके बाद दोनों भाइयों को दिल्ली ले जाया गया, हरिहर बुक्का को, और वहाँ पर उन्हें इस्लाम स्वीकार करने के लिए मजबूर किया गया। ऐसे में हरिहर बुक्का ने इस्लाम स्वीकार भी कर लिया और राजा के कृपा का पात्र बन गए, यानी कि राजा के वफादार बन गए। फिर आगे चलकर क्या हुआ, होयसाल वंश का यहाँ पर उदय हुआ। फिर धीरे धीरे करके दिल्ली सल्तनत कमज़ोर भी होने लगी। तो ऐसे में मौका मिलकर, मौका पाते ही हरिहर और बुक्का ने क्या करा, अपने क्षेत्र को स्वतंत्र घोषित कर दिया और विजयनगर साम्राज्य की नींव रखी 1336 में। तो 1336 में विजयनगर की स्थापना हुई और किसने करी, हरिहर बुक्का ने। लेकिन बात यह आती है वारंगल, काम्पिली, विजयनगर ये है कहाँ भारत में? तो चलो पहले ना साउथ इंडिया का मैप देख लेते हैं ताकि साउथ इंडिया की हमें ज्योग्राफी समझ में आ जाए और हमें ये पता चले कि ये क्षेत्र कैसे एक दूसरे से जुड़े हुए थे। उसके बाद इस चैप्टर को हम पढ़ते हैं। तो देखो, जब आप साउथ इंडिया का मैप देखोगे तो यहाँ पर है, किताब में मैप थोड़ा बाद में दिया गया, शुरू में देना चाहिए था। तो देखो साउथ इंडिया का जब आप मैप देखोगे तो यहाँ से साउथ इंडिया शुरू है। कहाँ से? नर्मदा नदी के साउथ से। अब नर्मदा नदी अगर आप मैप में देखोगे तो यहाँ पर है। तो नर्मदा नदी के नीचे का ये जो सारा एरिया है ये दक्षिण भारत कहलाता है। लेकिन फिर भी हम दक्षिण भारत को दो भागों में बांटते हैं। एक प्रॉपर दक्षिण भारत है जो यहाँ से शुरू है और फिर उससे ऊपर का जो एरिया है इसे बोलते हैं हम दक्खन।
ठीक है, जो किताब में पढ़ाएगी, जो ये वाला एरिया पढ़ाएगी हमें किताब, ये दक्कन के रूप में पढ़ाएगी और उसके नीचे वाला एरिया दक्षिण भारत के रूप में पढ़ाएगी। अब देखो, जब आप दक्षिण भारत के नक्शे को बहुत ध्यान से देखते हो तो यहाँ पर मैंने बताया आपको नर्मदा नदी है। अभी मैंने आपको वारंगल के बारे में पढ़ाया था कि वारंगल में काकतीय वंश शासन करता था, जिसके अंतर्गत विजयनगर वो हरिहर बुक्का काम करते थे। तो वारंगल जो है वो ये वाला एरिया है, ये वारंगल है, यहाँ पर है विजयनगर, और विजयनगर के बिल्कुल बाजू में ये रहा कामपिली। तो विजयनगर और कामपिली लगभग देखा जाए तो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, वार, जो वारंगल है वो थोड़ा सा दूर है। अब ये वारंगल पर किसका शासन था? अभी हमने प्रस्तावना में पढ़ा, वारंगल में था काकतीय वंश का शासन। काकतीय वंश की सेना में कार्य करते थे कौन? हरिहर और बुक्का। इस पर किसका आक्रमण हुआ? दिल्ली सल्तनत का। जब दिल्ली सल्तनत का वारंगल पर आक्रमण हुआ तो हरिहर बुक्का भागकर कहाँ गए? कामपिल्ले। कामपिली में भागकर आ गए। फिर इन्हें ले जाया गया। फिर मौका मिलकर इन्होंने किसकी स्थापना करी? विजयनगर साम्राज्य की। तो ये साउथ इंडिया का मैप है जो कि नर्मदा नदी और तापी नदी से शुरू हो रहा है। फिर यहाँ पर देवगिरी है, यहाँ पर अहमदनगर है, यहाँ पर गुलबर्गा है, यहाँ पर बीजापुर है, ठीक है। तो अगर आप इस मैप को ध्यान से देखेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें दिखाई देंगी और ये सभी अभी नाम आगे आने वाले हैं। तो साउथ इंडिया का मैप आपको समझ में आ गया कि साउथ इंडिया के मैप में ये सारी जगह कहाँ है, विजयनगर कहाँ पर है, बीजापुर कहाँ है। और एक जगह और दिखा देता हूँ मैं आपको, ये वाली जगह है कुरनूल। कुरनूल क्यों दिखा रहा हूँ मैं? क्योंकि ये हीरो के लिए बहुत फेमस होगी, यहाँ पर हीरो के खदानें होंगी, ठीक है भाई। ये जगह उदयगिरी है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखो और कौन सी इंपॉर्टेंट जगह है तो ये कावेरी नदी है। यहाँ पर कावेरी नदी मैं क्यों बता रहा हूँ आपको, क्योंकि इसके आसपास का जो क्षेत्र है बहुत उपजाऊ होगा और इसी वजह से यहाँ पर लड़ाई होगी, क्योंकि इस उपजाऊ वाले क्षेत्र को विजयनगर सोचेगा मैं कंट्रोल में कर लूँ और बहमनी साम्राज्य सोचेगा मैं कंट्रोल में कर लूँ। इस उपजाऊ क्षेत्र के लिए यहाँ पर बार बार लड़ाइयाँ होंगी, ठीक है। अब वापस से चैप्टर पे आते हैं। तो साउथ इंडिया का मैप आपके माइंड में थोड़ा सा आ गया कि हाँ भाई हम क्या पढ़ने वाले हैं, कहाँ की जगह पढ़ने वाले हैं। तो देखो, तो प्रस्तावना तो मैंने आपको पढ़ाई दी है। अब शुरुआत यहाँ से होती है जहाँ दक्षिण भारत की पहले आपको ज्योग्राफी पढ़ाई जाएगी। तो देखो, किसी भी क्षेत्र की अगर आप इतिहास पढ़ रहे हो तो उसके इतिहास में क्या-क्या चीज़ें घटित हुई, इसके लिए हमें बहुत सारी चीज़ों पर ध्यान देना पड़ता है। और उनमें से एक चीज़ होती है ज्योग्राफी, कि आखिर उस क्षेत्र में उस शक्ति का वास हुआ तो क्यों हुआ। तो देखो, दक्षिण भारत की ज्योग्राफी अगर आप देखोगे तो मैंने अभी आपको बताया तीनों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ क्षेत्र है और नर्मदा नदी के दक्षिण में शुरू होता है ये क्षेत्र, और ये दो क्षेत्रों से मिलकर बना है, एक है दक्खन और एक दक्षिण भारत। तो सबसे पहले हम दक्खन को पढ़ेंगे, ठीक है। तो दक्खन में एक नर्मदा नदी है और एक महानदी है। इन दोनों नदियों से घिरा हुआ क्षेत्र क्या कहला रहा है? दक्खन। नीलगिरी की यहाँ पर पहाड़ियाँ हैं, ये देखिए नीलगिरी की क्या है? पहाड़ियाँ हैं। पेन्नार नाम की भी एक नदी यहाँ पर है। ईस्ट और वेस्ट में देखोगे, यानी कि पश्चिम और पूर्व में देखोगे तो समुद्री तट है, अभी मैंने आपको दिखाया। इसके अलावा यहाँ पर एक पहाड़ियाँ हैं, सह्याद्री की पहाड़ियाँ। सह्याद्री की पहाड़ियों के जो बीच का एरिया है उसे हम बोलते हैं कोंकण एरिया। कोंकणी भाषा भी यहाँ पर बोली जाती है। घने जंगल से घिरा हुआ एरिया, ये किस एरिया की बात कर रहे हैं हम? दक्खन की। इसके अलावा यहाँ की भूमि ज़्यादा उपजाऊपन नहीं है क्योंकि जंगलों से घिरी हुई है, कोस्टल एरिया है, पहाड़ी एरिया है, इसलिए ज़्यादा उपजाऊपन यहाँ पर नहीं है। लेकिन फिर भी सुरक्षा की दृष्टि से यानी कि सामरिक दृष्टि से ये क्षेत्र बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए यहाँ पर मजबूत दुर्ग, दुर्ग मतलब बड़े बड़े किलों का निर्माण किया गया है। इस एरिया में दो बंदरगाह मिलते हैं आपको, एक का नाम है चौल और एक का नाम है दाभोल।
तो चौल और दाभोल एक मशहूर बंदरगाह है दोनों। बंदरगाह मतलब जहाँ पर पानी के जहाज खड़े होते हैं, समुद्री व्यापार यहाँ से होगा। यहाँ पहुँचना बहुत ज़्यादा कठिन है। कहाँ पर? दक्षिण दक्खन में। क्यों? क्योंकि पहाड़ी एरिया है। तो इसलिए यहाँ के जो शासक हैं इनकी जो निष्ठाएं बदलती रहती हैं, यानी कि जब ये कमज़ोर स्थिति में आते हैं तो ये राजाओं का समर्थन ले लेते हैं, और जब इन्हें लगता है कि हम मजबूत स्थिति में तो ये अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर देते हैं, बगावत कर देते हैं, विद्रोह कर देते हैं। मराठों का उदय भी इसी वजह से हुआ। मराठे पावरफुल बने वो इसी वजह से बने, यहाँ की ज्योग्राफी की वजह से, क्योंकि ये पहाड़ी एरिया है, इसलिए मराठों ने गुरिल्ला युद्ध किया। गुरिल्ला मतलब छुपकर युद्ध करा। तो पहाड़ी एरिया में जो लोग रह रहे हैं उन्हें वहाँ की जलवायु के बारे में, वहाँ के रास्तों के बारे में सब पता होता है। तो बाहरी बंदा जो आएगा अगर उस क्षेत्र पर आक्रमण करेगा तो उसके लिए बड़ा क्या हो जाता है, मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए साउथ इंडिया की जो ये भौगोलिक स्थिति थी, इस स्थिति ने यहाँ के जो स्थानीय सरदार रहे हैं इन्हें बहुत ज़्यादा भूमिका अदा करी है, महत्वपूर्ण भूमिका अदा करी है। लेकिन सोलहवीं शताब्दी में जब पुर्तगाली आएंगे तो पुर्तगालियों की सैनिक शक्ति अच्छी होगी, वो इस क्षेत्र पर कंट्रोल कर लेंगे और यहाँ के पूरे के पूरे राजनीति को बदल देंगे। इसके अलावा और भी कुछ चीज़ें फेमस हैं यहाँ पे दक्कन की अगर आप बात करोगे, यहाँ पर पालघाट के दर्रे हैं। दर्रे वो होते हैं जो पहाड़ों के आसपास का जो क्षेत्र होता है जिसमें से आवाजाही के लिए जगह बनी होती हैं। तो ताप्ती नदी है, वर्धा नदी है, पेनगंगा नदी है। महाराष्ट्र में खानदेश और बरार का क्षेत्र उपजाऊ भूमि के लिए फेमस है। अजंता की पहाड़ियाँ यहाँ पर, नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं, पालघाट दर्रा है, ठीक है। खेरला और माहूर पर कब्जा करने के लिए आपको मालवा और बहमनी के राजाओं के बीच में लड़ाइयाँ होंगी, क्योंकि ये क्षेत्र जो है उपजाऊ क्षेत्र होगा। इसके बाद तेलंगाना वाला एरिया पड़ेगा साउथ इंडिया में। इसके अलावा मैंने अभी आपको कुरनूल दिखाया था जहाँ पर हीरो की मशहूर गोलकुंडा की क्या है, खदानें हैं। इसके अलावा इस एरिया में कुछ खनिज भी मिलेंगे आपको, तांबा, सीसा, जिंक, लोहा, सोना, मैग्नीज, ये सब इस एरिया में मिलते हैं। तो इस ये एरिया देखा जाए तो प्राकृतिक संसाधनों से परिपूर्ण है, इसलिए इन क्षेत्रों के बीच में लड़ाई भी होगी कि इन्हीं चीज़ों पर कब्जा किया जाए। तो अगर हम पढ़ेंगे जब विजयनगर के राजाओं और बहमनी के राजाओं के बीच में लड़ाइयाँ क्यों हुई, तो ये ज्योग्राफी आपके बहुत काम आने वाली है कि भाई विजयनगर के राजाओं और बहमनी के राजाओं के बीच में जो लड़ाई का जड़ थी वो ये क्षेत्र थे, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे रिसोर्सेज थे, उपजाऊ क्षेत्र भी थे, क्योंकि पूरा क्षेत्र तो उपजाऊ नहीं था, कुछ ही क्षेत्र उपजाऊ थे। तो जो क्षेत्र उपजाऊ होंगे तो हर राजा यही चाहेगा कि मैं उस क्षेत्र पर कब्जा कर लूँ और कृषि से जो आय हो उससे मैक्सिमम प्रॉफिट मैं ही ले सकूँ। अब हम दक्षिण भारत के बारे में पढ़ रहे हैं तो दक्कन के बारे में पढ़ा। तो दक्कन के बारे में हमने क्या क्या पढ़ा? नर्मदा और महानदी नदी है, नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं, पेन्नार नदी है, चौल और दाभोल दो बड़े बंदरगाह हैं, ताप्ती, वर्धा और पेनगंगा नदी है, महाराष्ट्र का खानदेश है। इसके अलावा कुरनूल में हीरो की मशहूर गोलकुंडाई खाने हैं। इसके अलावा तांबा, सीसा, जिंक, लोहा, सोना, मैग्नीज मिलता है। ये सब कहाँ पर पढ़ा हमने? दक्खन में। अब हम साउथ इंडिया की बात करते हैं। दक्षिण भारत की शुरुआत होगी कृष्णा नदी, तुंगभद्रा नदी से, ठीक है। यहाँ का जो क्षेत्र है वो दक्षिण भारत कहलाएगा। पूर्व का जो एरिया है इसे हम कोरोमंडल तट कहेंगे। इसके अलावा कन्याकुमारी तक पूरा का पूरा दक्षिण एरिया कहलाएगा।
यहाँ पर मालाबार के तट होंगे। चोल राजाओं ने कावेरी के आसपास के क्षेत्र को विकसित करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। आगे चलकर विजयनगर साम्राज्य की राजधानी से घोषित किया जाएगा। यहाँ के जो उपजाऊ वाले क्षेत्र हैं, इनको लेकर कई बार विजयनगर और बहमनी साम्राज्य के बीच में लड़ाई झगड़े भी होते रहेंगे। तो भाई साउथ इंडिया और दक्कन की ज्योग्राफी आपको पता चल गई कि हम किस एरिया को पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में। अब आगे चैप्टर में बताया जा रहा है विजयनगर की राज्य की स्थापना और सुदृढ़ीकरण, यानी कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना में किसका योगदान था और इसे मजबूती से आगे बढ़ाने में किसका योगदान था। तो यह बात आपने पढ़ी अभी कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने करी थी? हरिहर और बुक्का ने। कब करी थी? 1336 में। तो विजयनगर साम्राज्य का प्रारंभिक काल कहाँ से शुरू होता है? 1336 से, और कहाँ तक जाता है? 1509 तक। तो देखो, इस काल में विजयनगर, बहमनी साम्राज्य, कोंडाविंडू के रेड्डी, राजकोंडा के वेलमाला, तेलुगु चोडाओं के और उड़ीसा के गजपति जो राजा थे, इनके बीच में हमेशा संघर्ष होते थे। यानी कि विजयनगर के राजाओं के बीच में, बहमनी के राजाओं के बीच में। कोंडाविंडू में कौन से राजा राज करते थे? रेड्डी राजा राज करते थे। राजकोंडा में कौन से राजा राज करते थे? वेलामाल, वेलामा राजा राज करते थे। इसके अलावा तेलुगु चोड्डा जो यहाँ पर ये लिखा हुआ है, उड़ीसा में कौन से राजा शासन करते थे? गजपति शासक करते थे। तो ये लोग आपस में लड़ते रहते थे। तो विजयनगर, बहमनी, कोंडाविंडू, राजकोंडा और वेलोमाला, ये सारे क्षेत्र आपस में लड़ते झगड़ते रहते थे। लेकिन क्यों ये लड़ते थे? कृष्णा और गोदावरी नदी के डेल्टा के लिए। डेल्टा क्या होता है? तो नदियों द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी से जो मैदान बनते हैं उनसे डेल्टा मैदान कहते हैं। ये बहुत उपजाऊ होते हैं। तुंगभद्रा का जो दोआब क्षेत्र है ये भी बड़ा उपजाऊ था। मराठवाड़ा विशेषकर कोंकण को लेकर हमेशा यहाँ पर संघर्ष होते रहते थे। तो अगर संघर्ष होंगे तो कई बार कोई जीतेगा और कई बार कोई जीतेगा, तो जिसकी वजह से जो बाउंड्री लाइन है वो चेंज होती रहती है। तो इन संघर्षों की वजह से विजयनगर की सीमाएं परिवर्तित होती थी। 1336 से लेकर 1422 तक विजयनगर और बहमनी राजाओं के बीच में लगातार संघर्ष हुए, ठीक है। और कई बार शक्ति संतुलन बनता बिगड़ता रहता था, यानी कि कई बार कुछ राजा विजयनगर का राज सा, साथ देते थे और कई बार बहमनी का साथ देते थे। तो जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, अगर आप देखोगे मैंने हाईलाइट कर रखा है, ये 1336 से 1422 तक जो विजयनगर और बहमनी के बीच में लड़ाई झगड़े हुए, इसमें तो तेलुगु चोड्डा सरदार थे, इन्होंने बहमनी राजाओं का साथ दिया, जबकि राजकोंडा के जो वेलामाओ राजा थे, राजमुंद्री के जो रेड्डी थे, इन्होंने विजयनगर का साथ दिया, जिसकी वजह से विजयनगर का पलड़ा इस समय भारी रहा। 1422 से लेकर 1446 तक अगर आप बात करोगे तो विजयनगर और बहमनी के राजाओं में लड़ाई हुई रायचूर के क्षेत्र को लेकर, जिसमें शुरुआत में विजयनगर हार गया। विजयनगर के हारने के बाद ये बात सिद्ध हो गई कि विजयनगर की सेना में कुछ कमियां हैं। अब विजयनगर के राजाओं ने इसे बहुत जल्दी सीखा अपनी हार से कि भाई हमारी सेना में क्या कमी है। तो विजयनगर के राजाओं ने अपनी हार से सबक लेते हुए अपनी सेना को मजबूत करने के लिए क्या करा, उन्होंने मुस्लिम तीरंदाजों को और अच्छी नस्ल वाले घोड़ों को अपनी सेना में शामिल किया कि भाई मुस्लिम तीरंदाजों को शामिल करो, अच्छे किस्म के घोड़े होने चाहिए, क्योंकि सेना की दो ही चीज़ें होती हैं, एक सेना में उस समय घोड़े और हाथियों की रोल बहुत तगड़ा था और तीरंदाजों का बहुत तगड़ा रोल था, यही चीज़ें आपको युद्ध में जिता सकती थी।
मुस्लिम तीरंदाजों को बहुत सारे अनुदान भी दिए गए और ऐसे में धीरे धीरे करके विजयनगर साम्राज्य मजबूत होता चला गया। ऐसे में 1465 के बाद इन्होंने फिर से दोआब को यानी कि रायचूर को जीतने की लड़ाई करी। फिर विजयनगर को अपने, हालांकि शुरुआत में विजयनगर फिर हारा, उसे अपने पश्चिम बंदरगाह गोवा, चौल और दाबोल बहमनी राजाओं को देने पड़े। लेकिन 1490 के बाद यूसुफ आदिल खान की लीडरशिप में जब बीजापुर की स्थापना हुई तो यहाँ पर फिर से कलह हुआ। इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए विजयनगर के राजाओं ने इन पर फिर से आक्रमण किया और फिर इस क्षेत्र को जीत लिया। कुल मिलाकर यहाँ से यहाँ तक की ये बात है, विजयनगर का जो शुरुआती टाइम पीरियड है वो बहमनी राजाओं से लड़ने में बीता। कई बार विजयनगर की पराजय हुई और ये लड़ाई किस चीज़ को लेकर हो रही है? रायचूर के दोआब को। विजयनगर अपनी सेना को मजबूत करेगा और वापस से बहमनी साम्राज्य पर आक्रमण करेगा। पूरब में अगर हम बात करेंगे उड़ीसा में, तो उड़ीसा में जो राजा थे वो गजपति राजा थे। ये बहुत पावरफुल थे। उन्होंने पूरा कोडाविंडू, उदयगिरी और मछलीपट्टनम का जो क्षेत्र था वो पूरे उन्होंने अपने कंट्रोल में कर रखा था। विजयनगर के राजाओं ने गजपतियों को गोदावरी के जो तट है, गोदावरी एक नदी है जिसे दक्षिण भारत की गंगा भी कहा जाता है, तो विजयनगर के राजाओं ने गजपतियों से युद्ध किया और गोदावरी का जो क्षेत्र है उनसे वो जीत लिया। लेकिन आगे चलकर 1481 में बहमनी जो है विजयनगर को हराएंगे और इस क्षेत्र को कब्जा कर लेंगे। खैर, अब विजयनगर का नया राजा बनेगा राजा कृष्णदेव राय, यानी कि 1336 से लेकर 1509 तक का जो था वो प्रारंभिक काल था। यहाँ पर विजयनगर की कई बार हार होगी और ज़्यादा विजयनगर मजबूत नहीं हो पाएगा। लेकिन 1509 में जब विजयनगर का राजा कृष्णदेव राय बनेगा तो ये विजयनगर का सबसे शक्तिशाली राजा होगा और विजयनगर को आगे बढ़ाने में इसी का सबसे बड़ा रोल होगा। यह काल विजयनगर के महानतम शासक कृष्णदेव राय का है, जो कि तुलुव वंश से थे। इस अवधि में बहमनी शक्ति खत्म हो जाएगी, बहमनी जो साम्राज्य वो टूट जाएगा और बहमनी साम्राज्य पांच भागों में बटेगा, जैसे कि मैंने हाईलाइट कर रखा है। अहमदनगर में निजाम शाही का उदय होगा, बीजापुर में आदिल शाही का, बरार में इमाद, गोलकुंडा में कुतुब और बीदर में बरीद शाही। यानी कि बहमनी साम्राज्य जो पहले शक्तिशाली था, अब बहमनी साम्राज्य टूट जाएगा और वो पांच भागों में बढ़ जाएगा। बहमनी साम्राज्य के टूटने पर राजा कृष्णदेव राय क्या करेंगे, इनके अलग अलग क्षेत्रों पर आक्रमण करेंगे और इन्हें लगभग अपने क्षेत्रों में क्या करेंगे, शामिल हो जाएंगे। इस प्रकार से विजयनगर की जो सीमाएं हैं वो बड़ी हो जाएंगी और विजयनगर एक शक्तिशाली साम्राज्य बन जाएगा। लेकिन 1510 में विजयनगर के सामने एक नई चुनौती बनकर आएंगे, कौन? पुर्तगाली। अब पुर्तगाली जब बाहर से आएंगे तो वो इस क्षेत्र पर कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे। राजा कृष्णदेव राय के मरते के साथ ही विजयनगर में अस्थिरता का युग शुरू होगा और विजयनगर साम्राज्य का पतन हो जाएगा। क्यों होगा, सुनो। राजा कृष्णदेव राय के टाइम पे पता है क्या सीन हुआ था? राजा कृष्णदेव राय के टाइम पे ये सीन हुआ कि उन्होंने बहुत सारे क्षेत्रों को जीत लिया। तो आप जितने सारे क्षेत्रों को जीतते जाओगे उतने दुश्मन भी तो पैदा करते जाओगे। राजा कृष्णदेव राय मर गए, और ऐसे में राम राय नया शासक हुआ। अब जब राम राय आया तो राम राय की बात करें तो सत्ता जो थी वैसे तो सदाशिव के पास थी, लेकिन राम राय यहाँ का मुखिया बना रहा। राम राय के टाइम पर क्या हुआ, सारे के सारे जो दुश्मन थे एकजुट हो गए और इन्होंने मिलकर विजयनगर पर आक्रमण किया। और ऐसे में एक युद्ध हुआ जिसे हम राक्षसी तागड़ी का युद्ध कहते हैं। इस युद्ध के बाद विजयनगर का पतन हो गया, विजयनगर को बड़े पैमाने पर लूटा गया और विजयनगर को देखते ही देखते खत्म कर दिया गया। विजयनगर की बात करें तो गोलकुंडा, अहमदनगर, बीदरपुर, बीदर और बीजापुर, इन सबने मिलकर विजयनगर पर आक्रमण किया और 1565 में इस क्षेत्र को पूरा कब्जे में कर लिया। इसे तालीकोटा का युद्ध या राक्षसी तागड़ी के युद्ध के नाम से जानते हैं। अब हम ये बात करने वाले हैं कि विजयनगर के पुर्तगालियों के साथ संबंध कैसे थे। तो राम राय के पुर्तगालियों के साथ मित्रतापूर्ण संबंध नहीं थे, क्योंकि पुर्तगालियों का एक गवर्नर था जिसका नाम था मार्टिन एल्फेंसो डिसीजा। तो मार्टिन एल्फेंसो जो डिसीजा था ये गोवा का गवर्नर बना और उसने एक जगह थी भटकल, वहाँ पर लूटपाट की। तो राम राय को एल्फेंसो डिसीजा और जोआओ कास्त्रो के साथ संधि करनी पड़ी और ऐसे में राम राय ने कहा कि भाई जो घोड़ों का व्यापार होता है, अश्व व्यापार होता है, उसमें मेरा एकाधिकार होगा, यानी कि सिर्फ मैं ही वो व्यापार करूंगा और कोई नहीं करेगा। तो पुर्तगालियों के साथ इनके ज़्यादा संबंध नहीं है, उसका रीज़न था आसपास में इनके संघर्ष होते रहे। सुदूर दक्षिण के साथ यानी कि दक्षिण भारत के साथ विजयनगर के कैसे संबंध थे, तो ये ऑलरेडी हमने पढ़ ही लिया है, बहमनी साम्राज्य के साथ इनके संघर्ष होते रहते थे। दक्खन के अगर हम बात करें तो अभी हमने बहमनी साम्राज्य के बारे में पढ़ा कि बहमनी साम्राज्य पांच भागों में बढ़ गया, बीजापुर, गोलकुंडा, अहमदनगर, बीदर और बरार। तो इनके आपसी संघर्ष की वजह से विजयनगर के भी युद्ध होते रहे और ये सारी कहानी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि गोलकुंडा, अहमदनगर, बीदर और बीजापुर ने शामिल एक साथ होकर विजयनगर के विरुद्ध मोर्चा बनाया और कृष्णा नदी के तट पर 1565 में तालीकोटा में यह युद्ध हुआ, जिसमें विजयनगर पर विनाशकारी प्रभाव पड़ा, इसे लूटा गया, राम राय मारा गया और विजयनगर साम्राज्य का पतन हो गया। तो अभी तक हमने इस चैप्टर में पढ़ लिया कि विजयनगर की ज्योग्राफी क्या है, विजयनगर दक्षिण भारत में कहाँ स्थित है, राजा कृष्णदेव राय ने किस प्रकार से इस क्षेत्र को मजबूत किया और यहाँ पर अस्थिरता कैसे फैली और विजयनगर के पतन में उन क्षेत्रीय शक्तियों का क्या, का, क्या वो था, महत्व था। आगे इस चैप्टर में जो हमें पढ़ाया जाएगा वो ये पढ़ाया जाएगा विजयनगर साम्राज्य में धर्म और राजनीति। तो विजयनगर साम्राज्य में जब आप धर्म और राजनीति को पढ़ोगे, यहाँ से क्वेश्चन भी सिर्फ ऐसे ही बनेगा कि विजयनगर साम्राज्य के धर्म और राजनीति के बारे में बताइए। तो देखो, अगर हम उस समय की बात करें चौदहवीं शताब्दी की, फोर्टीन सेंचुरी की बात कर रहे हैं हम, तेरह सौ छत्तीस में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई। तो चौदहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी की जब आप बात करोगे तो उस समय ना अगर आपको शासक बनना है तो सिर्फ ना सिर्फ शक्ति नहीं चाहिए आपको, बल्कि बहुत सारी चीज़ों का समर्थन चाहिए, जिनमें से एक समर्थन होता है धर्म का। बिना धर्म के समर्थन के आप अपनी सत्ता नहीं चला सकते। तो ऐसे में अगर हम विजयनगर साम्राज्य में धर्म की बात करें, राजनीति की बात करें, तो पहले हम राजनीति की बात करते हैं।
तो विजयनगर में धर्म के कठोर पालने का जो सिद्धांत था ये एक विशेष लक्षण था, यानी कि धर्म यहाँ पर कठोर था और इसको कठोरता से पालन किया जाता था। लेकिन विजयनगर के जो शासक थे ये भले ही हिंदू थे, लेकिन इन्हें हिंदू राजाओं से भी युद्ध लड़ना पड़ता था। जैसे उड़ीसा के जो गजपति राजा थे ये हिंदू राजा थे, तो भले ही ये हिंदू राजा थे तो हिंदू हिंदुओं का भी आपस में युद्ध होता था। यानी कि एक तरफ तो ये कहा जाता है धर्म की कट्टरता थी, धर्म को पालन करना बहुत जरूरी था, लेकिन ये भी देखा जाता है कि आपस में भी युद्ध होते थे। लेकिन अगर आप देखो विजयनगर के राजनीति को गहराई से पढ़ो तो आपको पता चलेगा विजयनगर की सेना में मुस्लिम सेनानियों को भी रखा गया था, तो इससे पता चलता है धर्मनिरपेक्षता भी थी, सेकुलरिज्म भी था। देवराय द्वितीय के समय मुस्लिम तीरंदाजों को भर्ती किया गया। मुस्लिम टुकड़ियों ने विजयनगर के हिंदू प्रतिद्वंदियों के खिलाफ जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यानी कि विजयनगर के जब बहमनी राजाओं से युद्ध हुए, हिंदू हिंदू राजाओं से युद्ध हुए, तो इन मुसलमान मुस्लिम तीरंदाजों ने हिंदू राजाओं की जीत में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो एक तरफ तो हम ये पढ़ते हैं कि धर्म का कठोर पालन है, तो दूसरी तरफ हम ये देखते हैं हिंदू हिंदू में आपस में युद्ध भी हो रहा है। विजयनगर की सेनाओं में मुस्लिम तीरंदाजों की भर्ती भी की जा रही है और ये मुस्लिम तीरंदाज युद्ध को जिता भी रहे हैं। तो फिर आप कैसे कह सकते हो कि धर्म का पालन कठोर था? विजयनगर ने सफल सैनिक कार्रवाइयों के फलस्वरूप दिग्विजयन की पदवी धारण करी। यानी कि जो विजयनगर के राजा थे जब भी ये युद्ध जीतते थे तो कुछ उपाधियां अपने आप को देते थे। ऐसी इन्होंने अपने आप को एक उपाधि दी, दिग्विजयन। विजयनगर के अगर हम राजा के नियम देखें, राजत्व के नियम देखें, तो सिर्फ और सिर्फ ये प्रतीकात्मक था। ये पूरे के पूरे क्षेत्र पर कंट्रोल करते थे और धर्म के जरिए कंट्रोल करते थे। यहाँ पर महानवमी का त्यौहार बहुत अच्छे से मनाया जाता था। नौ दिनों तक यह त्यौहार चलता था और दसवें दिन दशहरा होता था, जो कि आज भी मनाया जाता है। ब्राह्मण इन उत्सवों में भाग लेते थे, हालांकि उनकी भूमिका प्रमुख नहीं होती थी, लेकिन सारे काम राजा ही करता था, लेकिन फिर भी ब्राह्मणों की उपस्थिति अनिवार्य थी। विजयनगर की राजनीति में ब्राह्मणों की क्या भूमिका थी? तो देखो विजयनगर साम्राज्य एक विशेष प्रकार के लक्षण ये थे कि यहाँ पर भैया जो ब्राह्मण थे, कुछ ब्राह्मण कट्टर थे, लेकिन ज़्यादातर ब्राह्मण क्या थे, धर्मनिरपेक्ष थे। विजयनगर के जो ब्राह्मण थे, सबसे बड़ी बात यह थी कि इन्होंने समय के साथ अपने आप को अपडेट किया। इन्होंने क्या करा, राजनीति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, इन्होंने सेना में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो कह रहा है साहित्यिक स्रोतों के आप पढ़ोगे तो जो ब्राह्मण तेलुगु मूल के थे, यानी कि तेलुगु भाषी थे, इन्होंने प्रशासन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, लेखन कला में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, राजकीय कर्मचारी बन गए ये, उनके लिए आजीविका के अच्छे साधन बन गए, यानी कि उन्होंने पूजा पाठ छोड़कर राजनीति में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने लग गए। ये ब्राह्मण अन्य ब्राह्मणों से भिन्न थे, जो तेलुगु वाले थे अन्य ब्राह्मणों से भिन्न थे, क्योंकि पुरातन पंथी नहीं थे, पुरानी सोच के नहीं थे। ब्राह्मण प्रभावशाली ढंग से राजा के लिए प्रजा की दृष्टि में वैधता स्थापित करने का कार्य करते थे। इसके अलावा जब हरिहर बुक्का वापस आए तो उन्हें हिंदू धर्म में दीक्षित भी इन्हीं ब्राह्मणों के द्वारा किया गया। ब्राह्मणों ने सेनापतियों के रूप में भी काम करा। कृष्णदेव राय के टाइम पे यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, कृष्णदेव राय के टाइम पर ब्राह्मण टिम्मा को आर्थिक सहायता प्रदान की गई, क्योंकि उसने राजनीतिक व्यवस्था बहुत अच्छे से कर रखी थी।
तो ऐसे में पता चलता है कि ब्राह्मण ना सिर्फ पूजा में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं, बल्कि सेनापति के रूप में भी भूमिका निभा रहे हैं, प्रशासक की भूमिका भी निभा रहे हैं, मंत्री की भूमिका भी निभा रहे हैं। तो ऐसे में ब्राह्मणों की भूमिका यहाँ पर बहुत तगड़ी थी। राजाओं के अन्य संप्रदाय और मंदिरों के साथ संबंध कैसे थे? तो जब आप तमिल भाग का अध्ययन करोगे तो आपको पता चलेगा विजयनगर के राजाओं ने अपनी शक्ति को लीगलिटी देने के लिए, वैधता देने के लिए मंदिरों के साथ संबंध स्थापित किया, बड़े-बड़े मंदिरों का निर्माण किया, वहां पर मूर्तियों का निर्माण किया। तो राजत्व को बनाए रखने के लिए मंदिर आधारभूत थे, ताकि वहां के लोगों का क्या करे, समर्थन हासिल किया जा सके, लोगों का विश्वास हासिल किया जा सके। मंदिरों की देखरेख सामान्य लोग ही करते थे। मंदिरों के विवाद को सुलझाने का कार्य राजा के हाथ में होता था। राजा ज़्यादातर हस्तक्षेप जो है प्रशासनिक रूप से करता था, वैधानिक रूप से नहीं करता था। 1350 से लेकर 1650 के बीच में दक्षिण भारत में कई मंदिरों का निर्माण हुआ और इनमें बड़े पैमाने पर जो है चढ़ावा भी चढ़ाया गया। कुछ मंदिरों के यहाँ पर नाम लिखे हैं, जैसे कि मैंने हाईलाइट कर रखा है। तो जब संगम वंश के राजा शासन कर रहे थे शुरुआत में, तो इन्होंने शैव संप्रदाय को आगे बढ़ाया है। विजयनगर में श्री विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण करवाया है, जो कि यहाँ के मूल देवता थे। सुलभ वंश के जो राजा थे ये वैष्णव थे, इन्होंने शैव और वैष्णव दोनों मंदिरों को बढ़ाया है। राजा कृष्णदेव राय ने कृष्णा स्वामी मंदिर का निर्माण करवाया था, शिव मंदिरों के लिए भी अनुदान दिए थे। अराविडु राजाओं ने वैष्णव मंदिरों को उपहार दिए थे। तो ऐसे में बहुत सारे मंदिरों का निर्माण हुआ। तो ऐसे में पता चलता है विजयनगर के साम्राज्य में धर्म की जो है एक महत्वपूर्ण भूमिका थी। अब विजयनगर साम्राज्य में स्थानीय प्रशासन के बारे में बात करें कि यानी कि प्रशासन कैसे चलाया जाता था, एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलाया जाता था। तो विजयनगर साम्राज्य के प्रशासन को चलाने में नायक और आयगार व्यवस्था बहुत तगड़ी व्यवस्था थी, जिसे हम जानेंगे सबसे पहले कि नायनकार व्यवस्था क्या थी। तो नायनकार व्यवस्था विजयनगर के राजनीतिक संगठन की एक सबसे बड़ी विशेषता थी, जिसमें एक सेना नायक होता था, यानी कि एक योद्धा होता था, जिसको नायक या अमर नायक की पदवी दी जाती थी। इन योद्धाओं को उनकी जातीय पहचान, उनकी जिम्मेदारी, उनके अधिकारों की वजह से विशेष अधिकार दिए जाते थे। तो नायनकार व्यवस्था में क्या था, विजयनगर की राजनीतिक संगठन है, प्रशासनिक व्यवस्था है, सैनिक व्यवस्था है। सैनिक व्यवस्था में जो योद्धा इन्हें नायक और अमर नायक कहा जाता है। पहले मैं इसे अपनी लैंग्वेज में समझा देता हूँ। जो ये नायक थे ना नायक, ये साधारण सैनिक होते थे, इनका काम किले की देखरेख करना होता था। ये एक छोटे मोटे व्यापारियों से कर की वसूली भी करते थे। कई बार ये नायक ना विद्रोह कर देते थे तो इनके विद्रोह को दबा दिया जाता था। लेकिन जो अमर नायक थे ये बड़े बड़े सेना कमांडर होते थे, ये पूरे के पूरे क्षेत्र पर कंट्रोल करते थे। इनके अपने किले होते थे, अपनी सेनाएं होती थी, बड़े बड़े व्यापारियों से करों की वसूली करते थे। मंदिरों को निर्माण करने में, सड़कों के निर्माण करने में इनकी बड़ी भूमिका होती थी। साल में एक बार ये राजा से भी मिलते थे अमर नायक, और राजा को भेंट भी दिया करते थे। राजा भी इन्हें कंट्रोल में रखने के लिए एक जगह से दूसरी जगह पर इनका ट्रांसफर करता रहता था। तो यही व्यवस्था विजयनगर की नायनकार व्यवस्था है, जिसमें आपको नायक और अमर नायकों के बारे में बताना है। किताब कैसे लिखती है एक बार इसे भी देख लो आप। तो नायक संस्था का गहन अध्ययन अगर आप करोगे, गहराई से अध्ययन करोगे तो आपको दो नाम दिखेंगे। एक नाम दिखेगा फर्नाओ नूनिज और एक नाम दिखेगा आपको डोमिंगो पेज। इन दोनों ने क्या करा, जो लिखा है उसका अध्ययन करने के बाद हमें पता चलता है इन दोनों ने तुलु वंश के कृष्णदेव राय और अच्युत राय जो राजा थे इनके शासनकाल में भारत की यात्रा करी थी।
तब इन्होंने बताया कि नायक ना केंद्र सरकार के एजेंट के रूप में कार्य करते हैं, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट किसके दम पर शासन कर रही है? नायकों के दम पर। नायक क्या कर रहे हैं? यही राजाओं को अदायगी दे रहे हैं। एक सामंती चित्रण दिख रहा है, जैसे यूरोप में सामंतवाद चलता था कि राजा के बाद लॉर्ड होते थे, वैसे यहाँ पर राजा के बाद नायक और अमर नायक होते थे। ऐसे एक इतिहासकार हैं एन के शास्त्री, इन्होंने बताया है भैया नायक और अमर नायकों के बारे में कि नायकों को सैनिक मुखिया बताया इन्होंने, जिसके अधीन जागीरें होती थी, उस क्षेत्र का पूरा कंट्रोल नायक और अमर नायकों के पास ही होता था। तो अलग अलग इतिहासकारों ने यहाँ पर अलग अलग चीज़ें बताई हैं। ऐसी एक व्यक्ति हैं डीसी सरकार टीवी महालिंगम, ये विजयनगर के नायकों को योद्धा के रूप में प्रस्तुत करते हैं कि ये सैनिक सेवा देते थे, बदले में इन्हें पैसा दिया जाता था। जबकि अमर नायक बड़े सैनिक अधिकारी होते थे जिन्हें एक निश्चित भू क्षेत्र भी दिया जाता था, वो भूमि पूरी का पूरा एरिया अमर नायकों के कंट्रोल में होता था। यहाँ पर लिखा है देखो कि नायकों की जो जिम्मेदारी होती थी वो बहुत सारी गतिविधियाँ थी, जैसे मंदिरों को उपहार देते थे, तालाबों का निर्माण करते थे, मरम्मत करते थे, उजाड़ भूमि को उपजाऊ बनाते थे, मंदिरों से शुल्क वसूल करते थे। ये सारे काम अमर नायकों और नायकों के ही हैं। यानी कि एक तरीके से देखा जाए तो पूरे के पूरे एरिया को कंट्रोल रखने में नायक और अमर नायकों की एक महत्वपूर्ण भूमिका थी। आगे है विजयनगर की आयगार व्यवस्था। तो विजयनगर के जब आप युग का अध्ययन करोगे तो विजयनगर कार्य में कर्नाटक, आंध्र की जो स्थानीय संस्थाएं थीं ये थोड़ी सी स्वतंत्र थीं, यानी कि यहाँ राजा का थोड़ा कंट्रोल कम था। पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी के मध्य नाडु जो छोटे छोटे गांव होते थे और नट्टार, इनकी शक्तियां बहुत क्षीण हो रही थी। आयगार थे कौन? तो आयगार गांव के सेवक और कर्मचारी होते थे, जो पूरे के पूरे परिवारों का समूह होता था। मुखियागण होते थे जिन्हें रेड्डी या गोड़ा कहा जाता था। लेखाकार होते थे जिन्हें कर्णम या सेना भवा कहा जाता था। पहरेदार होते थे जिन्हें तलाइयारी कहा जाता था। यानी कि आयकर व्यवस्था ग्रामीण समाज को चलाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही थी। और ये कौन होते थे? ये सेवक और कर्मचारी होते थे गांव के, पूरा का पूरा परिवार काम करता था। मुखिया को रेड्डी कहते थे, लेखाकार को कर्णम कहते थे, पहरेदार को तलाईगिरी कहते थे। इन्हें गांव का एक भाग दे दिया जाता था और उस भाग से, गांव के भाग से लगान वगान इन्हें इकट्ठी करनी पड़ती थी और राजा को देना पड़ता था। इसके अलावा और भी बहुत सारी सेवाएं होती थी, जैसे चमड़ा कारीगर हो गया गाँव में, वो चमड़े की थैली के काम करेगा, कुम्हार हो गए, बढ़ई हो गए, जलापूर्ति करने वाले व्यक्ति हो गए, इन सबसे काम लिया जाता था और बदले में इन्हें वेतन दिया जाता था। ये सब आपको कहाँ लिखनी है? आयगार व्यवस्था में। भूमि एवं आय संबंधी अधिकार की बात करें तो देखो यहाँ पर बहुत सारे अधिकारियों को रखा जाएगा जो टैक्स की वसूली करेंगे। इन अधिकारियों को अलग अलग नामों से पुकारा जाएगा। तो विजयनगर की बात करें तो यहाँ पर चावल की पैदावार मुख्य होती थी। काले किस्म के चावल और श्वेत चावल दोनों उगाए जाते थे। इसके अलावा दाल और चने जैसी फसलें भी उगाई जाती थीं। तो ऐसे में अगर फसलें होंगी, गरम मसाले, नारियल, सुपारियाँ भी उगाई जाएंगी, काली मिर्च भी उगाई जाएंगी। तो अगर खेती होगी तो राज्य की आय का स्रोत भी क्या होगा? कृषि से मिलने वाला टैक्स। तो ऐसे में विजयनगर के जो राजा थे वो अपनी आमदनी के लिए पूरी तरीके से किस पर निर्भर थे? कृषि पर। हालांकि कुछ चीज़ें व्यापार पर भी निर्भर थीं। सामान्य तौर पर उपज का एक बटे छः भाग, एक बटे चार भाग या ब्राह्मण और मंदिरों पर एक बटे बीस भाग, एक बटे तीस भाग, इस तरीके से टैक्स लिया जाता था। इसके अलावा हम देखें तो आमरा, भंडारवड़ा और मान्या, ये जमीनों के भाग थे। जैसे जो भंडारवड़ा था ये राजा के अधीनस्थ गांव थे, यानी कि जिन गांव पर राजा का कंट्रोल होगा वो कौन से कहलाएंगे, भंडारवड़ा। मान्य गांव ऐसे होते थे जिन पर कोई टैक्स नहीं लगता था, ये ब्राह्मण मंदिरों और मठों के लिए काम होता था। सबसे बड़ा वर्ग होता था आमरा गांवों का, जो अमर नायकों को दिया जाता था। इस पूरे के पूरे आमरा गांवों पर कंट्रोल किसका किया जाता था, विजयनगर के जो नायक थे, अमर नायक थे, जिनके बारे में बताया था। हालांकि जो अमर नायक थे, ये बात ध्यान रखना, इनका कोई मालिकाना हक नहीं होता था, बस इन्हें काम दिया जाता था कि ये पूरे के पूरे क्षेत्र से क्या करें, ये पूरे के पूरे क्षेत्र से कर की वसूली करें और वहाँ पर जो चीज़ों की कमी है उस चीज़ की पूर्ति करें। भूमि कर कई प्रकार के प्रचलित थे। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करें तमिल क्षेत्र में दसाबंदा, आंध्र और कर्नाटक में कट्टू कोडगे, ये सब टैक्सों के ही नाम है और ये टैक्स जो है सिंचाई के लिए हैं। तो भूमि अधिकार की एक अन्य श्रेणी थी सिंचाई में पूंजी। तो देखो भाई, खेती करोगे तो सिंचाई के लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए, सिंचाई में जो इन्वेस्टमेंट लगेगी उससे जो आमदनी होगी उसे दसाबंदा या फिर कट्टू कोडगे कहा जाएगा। तो ये सब भूमि और आय संबंधी अधिकार हैं। अब हम बात कर रहे हैं लास्ट में मंदिरों के बारे में। तो मंदिरों के आर्थिक, देखो विजयनगर में मंदिर सिर्फ ये नहीं कि पूजा के केंद्र हैं, अर्थव्यवस्था में भी एक महत्वपूर्ण योगदान कर रहे हैं। दक्षिण भारत में जो मंदिर है वो आर्थिक गतिविधियों के केंद्र हैं। ये बताया जाता है मंदिरों में बहुत सारे सेवक काम करते थे। जैसे कि एक एग्जाम्पल दिया है, महालिंगम का एक अभिलेख है, वहाँ बताया एक मंदिर में 370 सेवक काम करते थे। तो बहुत सारे लोगों को रोजगार भी तो मंदिर देना, तो जो मंदिरों में चढ़ावा चढ़ रहा है उस चढ़ावे से बहुत सारे लोगों की क्या है, इनकम सोर्सेज भी चल रही हैं। बड़े पैमाने पर इन देनदारियों से लोगों की जो है पोषण हो रहा है, वहाँ पर बहुत सारे लोगों को उससे रोजगार मिल रहा है। तो मंदिर की सिर्फ ये नहीं कि वो पूजा के केंद्र थे, वो आर्थिक भूमिका भी निभा रहे थे। तो लिखा है विजयनगर काल में मंदिर की महत्वपूर्ण भूमिका थी। सैकड़ों गांवों का अनुदान देकर देवी देवताओं की स्थापना की जाती थी। मंदिर में बड़े बड़े अधिकारियों की नियुक्ति की जाती थी जो अनुदान के लिए बड़े पैमाने पर देखरेख करता था। इसके अलावा जो चढ़ावा चढ़ रहा है, सामग्री चढ़ रही है, उसके खरीद के लिए पैसा यूज़ किया जा रहा है। मंदिरों द्वारा सिंचाई संबंधी कार्य भी किया जा रहा है। देवदान भूमि प्राप्त बड़े बड़े मंदिरों के एक सिंचाई विभाग भी होता था जो बड़े बड़े पैमाने पर कृषि में योगदान देता था। दक्षिण भारत की जितनी भी आर्थिक गतिविधियां थीं, रोजगार प्रदान करना सबसे बड़ी बात थी। जैसे कि यहाँ पर लिखा है श्रीरंगम मंदिर में नकद अनुदानों का जो प्रयोग है वो व्यापारिक संघों के लिए भी किया जाता था कि व्यापारियों को कर्जा देने के लिए भी मंदिर के अनुदान का प्रयोग किया जाता था। तो ये सब चीज़ें से हमें ये पता चलता है कि विजयनगर में किस प्रकार से मंदिरों की भूमिका थी। आगे इस चैप्टर में विजयनगर राज्य की प्रकृति के बारे में बताया है, बहमनी शक्ति के बारे में बताया है। तो देखो विजयनगर राज्य की प्रकृति पढ़ लेते हैं और बहमनी शक्ति जो है वो इस चैप्टर के अगले पार्ट में पढ़ेंगे, ताकि विजयनगर वाला जो पोर्शन है वो हमारा कंप्लीट हो जाए। तो जब आप विजयनगर राज्य के बारे में पढ़ते हो कि विजयनगर राज्य था किस प्रकार सा, तो कुछ लोग कहते हैं देखो हमेशा जब भी कोई राज्य चलता है तो वो कैसे चलता है, एक होती है सेंट्रल गवर्नमेंट और एक उसके अंडर में क्या होती है, स्टेट गवर्नमेंट। जैसे आज भी क्या है, एक सेंट्रल गवर्नमेंट है और एक क्या है, स्टेट गवर्नमेंट है। तो ऐसे अगर हम बात करें विजयनगर राज्य की प्रकृति के बारे में, तो देखो जहाँ पर ये सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट होती है उसे हम बोलते हैं संघात्मक राज्य। लेकिन जहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट पावरफुल होती है तो हम उसे कहते हैं केंद्रात्मक राज्य, यानी कि सेंट्रल पावर में है। तो जब आप विजयनगर साम्राज्य का अध्ययन करते हो तो कुछ विद्वान कहते हैं कि विजयनगर राज्य खंडात्मक राज्य है, यानी केंद्र में शक्ति होती थी लेकिन अमर नायक छोटे छोटे क्षेत्रों में शासन करते थे, इसलिए खंडात्मक राज्य है। कुछ कहते हैं नहीं ये फ्यूडलिज्म है, सामंतवादी मॉडल है। सामंतवादी मॉडल में भी क्या होता है, एक राजा होगा वो अपने अंडर में कुछ लोगों को रखेगा, जैसे जमींदारी प्रथा चलती थी कि भाई इस क्षेत्र से आपको करों की वसूली करनी है। तो विजयनगर राज्य की प्रकृति के बारे में अलग अलग लोगों का अलग अलग योगदान, अलग अलग विचार है। कुछ लोग कहते हैं विजयनगर एक खंडात्मक राज्य था, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट अपने हिसाब से सुरक्षा प्रदान करती थी और बाकी क्षेत्रीय स्तर पर बहुत सारे अधिकारी थे, नायक थे, अमर नायक थे, और ये लोग अपने तरीके से क्षेत्र को चलाते थे। सामंतवादी मॉडल चलता है कि भाई ब्राह्मणों को अनुदान दिए जाते थे, फिर वो अपने क्षेत्र को पूरी तरीके से कंट्रोल करते थे। कुछ और व्याख्याएं भी यहाँ पर की गई हैं। तो ऐसे में इतिहासकारों के दृष्टिकोण की वजह से विजयनगर की प्रकृति अलग अलग है। दक्षिण भारत में आगे चलकर जो अमर नायक है वो विद्रोह कर देंगे और अमर नायकों के विद्रोह की वजह से कुछ छोटे छोटे साम्राज्यों का उदय यहाँ पर हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर बताया गया है। सबसे पहले सेनजी के बारे में, तो पहले सेनजी का राज्य जो था, यहाँ का एक नायक था जिसका नाम था वयप्पा। तो सेनजी का राज्य जो है वहां पर एक नायक था जिसका नाम क्या था, वयप्पा। और वयप्पा को नायक कब बनाया गया था, कृष्णदेव राय के टाइम पर। पंद्रह सौ बानवे तक तो ये सेनजी जो थे ये विजयनगर के प्रति वफादार बने रहे, लेकिन आगे चलकर विजयनगर का एक राजा आया जिसका नाम था वेंकट प्रथम। उसने सोचा कि मैं इन सेनजियों को अपने कंट्रोल में कर दूं पूरी तरीके से, इसकी वजह से सेनजी क्या हो गए, इन्होंने विद्रोह कर दिया और आगे चलकर ये अलग हो गए। बिल्कुल यही हाल था तंजौर का। तंजौर की जब आप बात करोगे तो पंद्रह सौ बत्तीस में जब राजा थे अच्युत राय, तो इन्होंने यहाँ पर एक नायक था जिसका नाम था सेवप्पा, तो सेवप्पा को तंजौर क्षेत्र दे दिया। शुरुआत में ये भी क्या था, वफादार बना रहा और अंत तक ये वफादार रहा, आगे चलकर इसकी मृत्यु हो गई। फिर ऐसे एक था मदुरा, ये कुछ एग्जाम्पल दिए हैं दक्षिण भारत में नायकों के। यहाँ का पहला नायक था विश्वनाथ और अपनी मृत्यु तक ये वफादार बना, आगे चलकर जो इसके उत्तराधिकारी आए वो इसके विरोध में आ गए। ऐसी एक जगह थी इक्केरी जो कि कर्नाटक में है, यहाँ का पहला नायक बना केलाडी नायक चौड़प्पा। इसने अच्युत राय और राम राय की सेवा की थी और अंत तक युद्ध में योगदान दिया था। किसने, इक्केरी ने। और आगे चलकर ओडियार मैसूर थे। यहाँ की इसके इतिहास की बात की जाए तो यहाँ पर चाम राजा तृतीय और उसके पुत्र तिम्मा राजा के अधीन ओडियारों की प्रमुखता हासिल हुई। तो कुल मिलाकर जो ये क्षेत्र छोटे छोटे हम पढ़ रहे हैं ये नायक राज्यों के उदय थे, जिससे पता चलता है कि विजयनगर की जो राज्य की प्रकृति थी वो नायकों के अधीन चलती थी। कुछ क्वेश्चन बनते हैं यहाँ पर, विजयनगर साम्राज्य में ब्राह्मणों की भूमिका बताइए, बता दोगे आप। अमरब, भंडारवाह, दुर्गदायक और आयगार व्यवस्था क्या है, इनके बारे में आपको टिप्पणी देनी है। विजयनगर साम्राज्य में नायनकार व्यवस्था के बारे में बताओ, फिर नायक अमर नायक के बारे में बताओगे। विजयनगर के राज्य की प्रकृति अभी अध्ययन किया है। मंदिरों की आर्थिक भूमिका, नायक राज्यों का उदय कैसे हुआ? तो इसमें आप सेंजी, तंजौर, मदुरा, इक्केरी, ओडियार, मैसूर के बारे में बताओगे। आई होप सो विजयनगर साम्राज्य के बारे में जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसका उत्तर देने में आप सक्षम हैं। इस चैप्टर के पार्ट टू में हम बहमनी शक्ति के बारे में पढ़ेंगे। आशा है चीज़ आपको समझ में आ रही है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। मिलते हैं इस चैप्टर के नेक्स्ट पार्ट में, तो तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।